Hello everyone, good morning, स्वागत है आप सभी का OnlineStudyZone में। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे आधुनिक भारत के न्यू लेक्चर में 1857 के विद्रोह के बारे में। इससे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम्स में बनते हैं वो सारी की सारी इस वीडियो में मैंने कोशिश की है कि आपके साथ डिस्कस करूं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि धार्मिक अयोग्यता अधिनियम या लेक्स लेकी कानून कब पारित हुआ था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए 1850। 1850 के अंतर्गत अगर बात करें कि इसके अंतर्गत हुआ क्या था, तो सरकार ने मंदिरों और मस्जिदों की जो भी जायदाद होती थी उस पर कर लगा दिया था और 1850 ईस्वी में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम ये कानून बना दिया गया था और इसका उद्देश्य ये था कि हिंदू रीति रिवाजों में परिवर्तन लाना। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप याद रखेंगे, 1850 में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम बना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि 1857 का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ। 1857 का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो right answer will be option C, Meerut से, जो कि कह सकते हैं मेरठ को कब स्टार्ट हुआ था, 10 मई 1857 को। ठीक है, मेरठ से। 1806 में हुए वेल्लोर विद्रोह का कारण क्या था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि धार्मिक कारण। ठीक है, प्रथम धार्मिक विद्रोह जो हुआ था वो सेना में 1806 वेल्लोर वेल्लोर में क्या हुआ था कि माथे पर तिलक लगाने, दाढ़ी रखने और पगड़ी बांधने को लेकर के हुआ था ये, जो कि वेल्लोर विद्रोह। इस तरह से हम कह सकते हैं कि एक प्रकार का धार्मिक कारण था। और इसी समय क्या हुआ था कि इसी समय सेना में हैट लगाने का जो नियम बना जिस पर चमड़े का तुरा और पंख लगा होता था, और ये जो तुरा होता था गाय और सुअर के चमड़े से बनाया जाता था। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या करा है कि 1854 में डलहौजी द्वारा शुरू की गई डाक अधिनियम को किसके समय में सैनिकों को दी जाने वाली निःशुल्क डाक सुविधा समाप्त कर दी गई। जो डाक अधिनियम स्टार्ट किया गया था 1854 में डलहौजी ने स्टार्ट किया था, लेकिन किसके समय में सैनिकों को जो दी जाती थी निःशुल्क डाक सुविधा समाप्त कर दी गई, तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब, जिन्होंने 1857 के विद्रोह को स्वयं अपनी आंखों से देखा, इनका जन्म 1796 ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? तो ध्यान से क्वेश्चंस को पढ़िएगा। देखिए ऐसे भी क्वेश्चंस पूछा जाता है कि वो शायर कौन था जिसने 1857 के क्रांति को खुद देखा था, तो मिर्ज़ा गालिब ने देखा था। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट करके इस क्वेश्चन में पूछ दिया कि कहाँ पर इनका जन्म हुआ था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आगरा में इनका जन्म हुआ था। कब? तो 1796 ईस्वी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए क्या कह रहे हैं, 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। 1857 के समय जो भारत के गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। Option C will be correct answer. Lord Canning का शासनकाल कब से कब तक था? 1856 से अठारह तक। ठीक है, आगे देखिए, 1857 के क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? 1857 के क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? ऐसे तो इसके कई कारण थे, लेकिन आपको जो भी ऑप्शंस मिले उस ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको टिक करना होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कि ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। ठीक है, options D will be correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 कह रहा है कि डलहौजी ने गोद लेने की प्रथा का निषेध करते हुए सर्वप्रथम किस राज्य को निशाना बनाया? यानी कि आपको पता है कि पहले जो ये गोद लेने की जो प्रथा थी उसके स्थान पर इसने क्या किया था, डलहौजी ने एक नया स्टार्ट किया था जो कि डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स कहते थे, हड़प नीति कह सकते थे। तो उसके अंतर्गत सबसे पहले कौन सा राज्य जो था वो शिकार हुआ या फिर किसने डलहौजी ने इसको सबसे पहले निशाना बनाया था, तो वो था Satara. Option A will be correct answer. और कभी-कभी ये पूछा था कि कब हुआ था, तो 1848 ईस्वी में सबसे पहले महाराष्ट्र का सतारा जो था इसका शिकार हुआ था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है कि 1857 के विद्रोह का तत्कालिक कारण बताइए क्या था। 1857 के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था, अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस क्या होगा राइट आंसर? तो बहुत ही सिंपल सी बात है, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग आरंभ करना, जिसके कारण मंगल पांडे जो कि इनकार कर दिए थे और वहीं से ये स्टार्ट हुआ था। ठीक है, option number A correct answer हो जाता है। बेगम हजरत महल 1857 के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? बेगम हजरत महल ने 1857 के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बेगम हजरत महल कई बार पेपर में पूछा जा चुका है, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए लखनऊ। ठीक है, option A will be correct answer, Lucknow. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं कानपुर। तो कानपुर से कौन थे? तो याद रखेंगे कानपुर से नाना साहब थे। और इलाहाबाद की बात करें तो इलाहाबाद से लियाकत अली थे। ठीक है, चलिए, विक्टोरिया ने 1857 की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने के आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासक ने पूरा किया था, बताइए। 1857 जो क्रांति हुआ तो उसने 1858 का जो घोषणा पत्र था उनका 1 नवंबर 1858 को उन्होंने जब घोषणा दिया था तो उसमें भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने के आश्वासन दिया गया था, लेकिन आपको ये बताना है कि निम्नलिखित आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासक ने पूरा किया था। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रियासतों को हड़पने की जो नीति थी उसको समाप्त कर दी गई थी। ठीक है, clear, option A will be correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन हम और पढ़ लेते हैं। देखिए मैंने आपको ये बताया कि 1858 की जो घोषणा थी वो जो महारानी विक्टोरिया थे उन्होंने घोषणा दिया तो दिया था, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इस घोषणा पत्र को पढ़कर किसने सुनाया था। तो ध्यान रखेंगे लॉर्ड कैनिंग ने इलाहाबाद में मिंटो पार्क में इस घोषणा को पढ़ करके सुनाया हुआ था। ठीक है, और इसके द्वारा क्या होता है कि भारतीय जो प्रशासन का नियंत्रण था वो कंपनी से छीन करके ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। क्लियर, जिसे भारत सरकार अधिनियम 1858 भी कहा जाता है, कहा गया है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अंग्रेज राजपूत राज्यों में 1857 के विद्रोह को दबाने में सफल रहे, क्योंकि बताइए कि करेक्ट आंसर क्या है। अंग्रेज जो थे वो राजपूत राज्यों में 1857 के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारी का साथ नहीं दिया था। ठीक है, स्थानीय जो शासक थे उन्होंने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया था। Option A will be right answer. Bharat के शिक्षित मध्यम वर्ग ने, क्या होगा राइट आंसर कि भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1857 की क्रांति में तटस्थ रहे, या फिर यूं कह सकते हैं कि ये जो लोग थे वो विद्रोह से तटस्थता बनाए रखे थे। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होता है। किसने कहा था कि गर्मी की आंधी की भांति मेरठ का विद्रोह अप्रत्याशित और अल्पकालिक था? ये बात किसने कही थी कि गर्मी की आंधी की भांति मेरठ का विद्रोह अप्रत्याशित और अल्पकालिक था? Right answer will be option C, S N Sen. ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाता है। एस एन सी की एक पुस्तक कौन, क्या पुस्तक का नाम क्या है? 1857। ठीक है, ये पुस्तक का नाम है 1857, याद रखेंगे। एक और इसी से नाम मिलता जुलता एक और पुस्तक था रिबेलियन 1857। ठीक है, रिबेलियन 1857 पुस्तक को लिखा गया था पीसी जोशी के द्वारा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इन्होंने एक बात कही थी जो कि एस एन सेन ने तो कई बात कही थी, लेकिन यहाँ मैं आपको एक बात बताता हूँ कि यह विद्रोह राष्ट्रीयता के अभाव में स्वतंत्रता संग्राम था। ठीक है, यह जो विद्रोह था वो राष्ट्रीयता के अभाव में स्वतंत्रता संग्राम था, ये बात एस एन सेन ने ही कही थी। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 1857 का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सफल असफल हुआ क्योंकि? 1857 का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ ये असफल हुआ, इसका कारण क्या था, क्यों असफल हो गया? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम ऑप्शन नंबर किसे टिक करेंगे, डी को टिक करेंगे, उपयुक्त सभी। यानी कि भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी, ये तो करेक्ट है। प्रायः हम यहाँ कह सकते हैं कि भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया। देखिए मैं आपको बता दूं कि कई सारे जो यहाँ पे अगर बात करें कि जो भारतीय राजाएं थे, जैसे कि अगर आप देखें पटियाला, ग्वालियर, हैदराबाद, पंजाब, वहाँ के जो रियासतें थी और वहाँ के जो राजाओं थे वो विद्रोह का समर्थन नहीं करे, यानी कि विद्रोह का समर्थन नहीं कर पाए, नहीं किए थे। और यहाँ पे कैनिंग ने खुद एक बात कही थी, जो लॉर्ड कैनिंग थे उन्होंने एक बात कही थी कि यदि सिंधिया भी विद्रोह में सम्मिलित हो जाता, यदि सिंधिया जो थे वो अगर विद्रोह में सम्मिलित हो जाते तो मुझे कल ही अपना विड़िया बिस्तर बांध करके निकलना पड़ता। ये बात इन्होंने खुद कही थी, कैनिंग ने कही थी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा असफलता का मेन कारण भी यही हो जाता था कि जो राजाएं थे उन्होंने साथ नहीं दिया था इस विद्रोह में। ठीक है, तो ये तो करेक्ट ही है। और यहाँ पे एक और पॉइंट्स कह सकते थे कि ब्रिटिश जो सिपाही थे कहीं अच्छे सज्जित और संगठित थे, और हमारे जो, जो ये विद्रोह करता थे उनके पास अच्छे संगठन भी नहीं थे, सुसज्जित भी नहीं थे, जिस वजह से हम ये कह सकते हैं कि पूरी पूरी तरह से असफल हुआ। तो right answer will be option number D को आप टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग 1857 के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संगठित, संबंधित है।
1857 के विद्रोह के बाद जो सेना का जो फिर से नव संगठन किया गया था, पुनर्गठन किया गया था, तो वो किस आयोग के आधार पर किया गया था? तो पील आयोग के आधार पर किया गया था। इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाता है। देखिए स्वतंत्रता से यानी कि जो ये क्रांति थी 1857 के विद्रोह से पूर्व क्या होता था कि सेना में पाँच अनुपात एक होते थे, यानी कि पाँच भारतीय तो एक यूरोपीय होते थे, ये रेशियो चलता था। लेकिन जब ये जो सॉरी स्वतंत्रता नहीं, 1857 की जो क्रांति हो गई तो उसके बाद जो नया आयोग बनकर के ये पील आयोग के अकॉर्डिंग दो अनुपात एक किया गया, यानी कि भारतीय सैनिकों की संख्या दो होगी और यूरोपीय सैनिकों की संख्या एक होगी, इस तरह से किया गया था। तो ये भी कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है, तो याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। सैनिक विद्रोह का आधुनिक स्वतंत्रता के लिए प्रथम प्रयास कहना वस्तुतः अराजकता है। राजनीतिक दृष्टि से यह वस्तुतः पुराने रूढ़िवादी भारत का अंतिम प्रयास था। 1857 के विद्रोह के बारे में उपयुक्त कथन किसका है? ये जो कथन आपने ऊपर में पढ़ा, ये कथन किसका था? तो राइट आंसर होगा option number B, Percival Spear. Option B right answer हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कौन असम के 1857 के क्रांति के नेता नहीं थे? ध्यान दीजिएगा, 1857 के क्रांति के नेता नहीं थे, ये आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। कदम सिंह जो थे वो मेरठ से संबंधित थे, न कि असम से। बाकी यहाँ पे जो ऑप्शंस देख रहे हैं, मन मनीराम दत्त, कम कम कंदपेश्वर सिंह और यहाँ पे पियाली बरुआ जो थे, आप ये तीनों के तीनों असम से संबंधित थे, लेकिन कदम सिंह का संबंध मेरठ से था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? 1857 के क्रांति में जो कि अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन थे मौलवी अहमदुल्ला शाह, ठीक है। ऑप्शंस नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाता है, याद रखेंगे, जिन पर अंग्रेजों ने पचास हजार रुपये का इनाम भी रखा हुआ था। 1857 के विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? बताइए कि 1857 का जो विद्रोह था मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो right answer will be options B, किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया था कि जो ब्रिटिश थे उनके पास अच्छे संगठन थे, सुसज्जित सेना भी थी, लेकिन हमारे जो ये विद्रोही करता थे वो सामान्य योजना की भी कमी थी, केंद्रीय संगठन की भी कमी थी, राजाओं का समर्थन भी नहीं था। तो कुछ इस तरह से कह सकते हैं इस कारण से ये असफल रहा। ऑप्शन बी राइट आंसर है। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम के लिए किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? अगर आपने ऊपर को ध्यान से मेरी बात सुनी होगी तो डेफिनेटली आप राइट आंसर कर सकते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया था कि कैनिंग के बारे, कैनिंग ने कहा था सिंधिया के बारे में, ठीक है, कि अगर सिंधिया इस विद्रोह में सम्मिलित हो जाते तो मुझे अगले दिन ही अपना बिस्तर गोल करना पड़ता। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि ग्वालियर की जो सिंधिया थी उनका सर्वाधिक सहायता प्राप्त हुआ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 1857 के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी?
1857 के विद्रोह को किसने एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी, बताइए। तो मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शंस नंबर ए, यानी कि जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा था हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र। ठीक है, इस 1857 के विद्रोह को इन्होंने कहा था कि हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र की संज्ञा दी थी। नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले यहाँ से हम कुछ कुछ और पॉइंट्स भी क्लियर कर लेते हैं जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। जैसे कार्ल मार्क्स ने भी कुछ कहा था, तो कार्ल मार्क्स ने कहा था राष्ट्रीय क्रांति। ठीक है, 1857 के विद्रोह को इन्होंने राष्ट्रीय क्रांति का संज्ञा दिया था। और यहाँ पे सर जॉन लॉरेंस की बात करें तो लॉरेंस ने सिपाही विद्रोह कहा था। उसी तरह से अगर हम यहाँ पे देखें टी आर होम्स, तो होम्स ने एक बात कही थी सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट करते हैं, सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष, जो कि टी आर होम्स ने कही थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों में सर्वाधिक संख्या किसकी थी? 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, अवध से सबसे अधिक जो कि सर्वाधिक संख्या थी सिपाहियों की। ठीक है, आगे देखिए, 1857 में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 1857 में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया हुआ था? तो right answer will be option A, Lord Canning. ठीक है, लॉर्ड कैनिंग करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण क्या था? भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण क्या था? तो करेक्ट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 1857 में भारत में हुए विद्रोह का एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? बताइए कि तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? तात्या टोपे का मूल नाम था रामचंद्र पांडुरंग। ठीक है, रामचंद्र पांडुरंग। एक क्वेश्चन और भी पूछा सकता है कि तात्या टोपे को एक और नाम से जो कि प्रसिद्ध थे, इटली के गैरीबाल्डी। ठीक है, इटली के गैरीबाल्डी के नाम से भी ये जाने जाते थे, तो ये भी आप याद रखेंगे। किस इतिहासकार ने लिखा तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो प्रथम, न ही राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था? ये बात किसने कही थी? किस इतिहासकार ने लिखा था? तो correct answer option number A, R C Majumdar. Option A will be correct answer. Next है कि सूची वन को सूची दो के साथ सुमिलित कीजिए, यानी आपको क्षेत्र और उसके नेतृत्वकर्ता के साथ मैच करना है, तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ से कहीं ना कहीं एक, एक से दो क्वेश्चन देखने को अक्सर आपको पेपर में मिलता ही रहता है, तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। देखिए ग्वालियर और कालपी से बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, तो इस क्वेश्चन का देखिए सबसे पहले मैच करते हैं तो करेक्ट आंसर हमारा देखिए ए का क्या होगा, जो कि तात्या टोपे। इलाहाबाद की बात कही, जो कि इलाहाबाद कई बार पेपर में पूछा जाता है, तो इलाहाबाद से अगर हम देखें तो राइट आंसर यहाँ इलाहाबाद का लियाकत अली यहाँ पे जो कि होगा। बी का दो, तो बी का दो के साथ यहाँ पे मिल रहा है, तो देखिए एक का फोर यहाँ पर मिल रहा था, एक का फोर यहाँ पर मिल रहा था, लेकिन बी का दो सिर्फ यहाँ पर मिल रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर हम एक को टिक करेंगे। फैजाबाद से भी कई बार पूछा जाता है, तो फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला को याद रखेंगे, और जगदीशपुर तो आपको पता ही है, जगदीशपुर जो कि वीर कुंवर सिंह, ठीक है। ऑप्शन हमारा ए करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्या बनता है कि बिहार के जगदीशपुर में विद्रोह के दमन का जो श्रेय है किस ब्रिटिश अधिकारी को है? बिहार के जगदीशपुर में विद्रोह के दमन का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? तो राइट आंसर क्या है? टेलर व विंसेंट आयर, ठीक है, विलियम टेलर और विंसेंट आयर राइट आंसर हो जाता है। हडसन की बात करें तो कहाँ से संबंध थे? हडसन का संबंध दिल्ली से था, हडसन और निकलसन का संबंध दिल्ली से था। हैवलॉक की बात करें तो हैवलॉक कानपुर से संबंध रखते थे। ह्यूरोज के बारे में आपको पता ही है, ह्यूरोज झांसी से संबंधित थे। और मैं आपको बता दूं कि इनका ही युद्ध जो कि लक्ष्मी बाई रानी झांसी लक्ष्मी जो थी उनके साथ इनका भी युद्ध भी हुआ था, और इन्होंने ही कहा था रानी लक्ष्मीबाई के बारे में, ह्यूरोज ने ही कहा था कि भारतीय क्रांतिकारियों में यह औरत अकेली मर्द है, ये बात कही गई थी, जो कि पेपर में अक्सर देखने को मिलता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए ध्यान दीजिएगा कि सर्वप्रथम किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत बाद इसे एक राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत बाद किसने राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? तो राइट आंसर हो जाता है Benjamin Disraeli, option A correct हो जाता है। नेक्स्ट है, किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के स्वरूप को सामंती विद्रोह कहा? यहाँ पे जो भी मैंने कथन या फिर जो भी यहाँ पे इनके बारे में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में विचार थे वो मैंने इंक्लूड कर रखा है, और जो इंपॉर्टेंट है वो इंक्लूड कर रखा है, ऐसे तो बहुत सारे हैं। तो देखिए सामंती विद्रोह की बात कही थी जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाता है। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता युद्ध की संज्ञा दी थी? प्रथम भारतीय स्वतंत्रता युद्ध की संज्ञा किसने दी थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि B D Savarkar, option A correct हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि किसके मत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ में सैनिक विद्रोह था जो कि बाद में राष्ट्रीय विद्रोह या स्वतंत्रता संग्राम में परिणत हो गया? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है option number C, S N Sen, ठीक है, option C will be correct answer. अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के संदर्भ में किसने कहा कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति? ये बात किसने कही थी अठारह सौ सत्तावन के संबंध में कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की ये क्रांति है? तो ये बात कही गई थी कार्ल मार्क्स के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है, ठीक है, कार्ल मार्क्स ने ये बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से याद रखेंगे। The यहाँ पे कॉलेज नहीं होना, द कॉजेज होना चाहिए, ठीक है। The causes of Indian revolt पुस्तक के लेखक कौन है? कॉलेज नहीं, causes. The causes of Indian revolt पुस्तक के लेखक कौन थे? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number B, Syed Ahmad Khan, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है। अगर हम यहाँ पे देखें कि वी डी सावरकर की पुस्तक का नाम क्या था, तो वी डी सावरकर की पुस्तक का नाम था first war of Indian independence, first war of Indian independence. और अशोक मेहता जी का एक पुस्तक था जो कि उनका नाम क्या था, द ग्रेट रिबेलियन, ठीक है, द ग्रेट रिबेलियन पुस्तक का नाम था, तो दोनों याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ व किसने गिरफ्तार किया था? ये क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी जो हम लोग पढ़ रहे थे पहले का जो हमारा सीरीज था उसमें मैंने आपको अलग से कंप्लीट कराया था, इसके बाद ये क्वेश्चन ऑलरेडी करा चुके हैं। तो बहादुर शाह द्वितीय को किसने जो कि और कहाँ पर गिरफ्तार किया था? तो हुमायूं के कब्र के पास दिल्ली में लेफ्टिनेंट हडसन ने। Option D will be correct answer. और इनको बाद में जो कि रंगूर भेज दिया गया था, साथ में इनकी जो पत्नी थी जिन्नत महल को भी, ठीक है, और वहाँ पे इनकी मृत्यु अठारह सौ बासठ में हो गई थी। निम्नलिखित में से किस पर कुछ इतिहासकारों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों के साथ मिलकर के षड्यंत्र रचने का आरोप भी लगाया था? तो राइट आंसर क्या मैंने आपको बताया, जिन्नत महल कौन थी? तो जिन्नत महल थी बहादुर शाह द्वितीय की पत्नी। Option number A right answer है। महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने का घोषणा कब किया था? ऑलरेडी हम इस क्वेश्चन को देख चुके हैं ऊपर में, ऊपर मैंने आपको बता चुका है कि एक नवंबर अट्ठारह सौ अंठावन, ठीक है, option number A correct answer हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था। ऊपर हम लोगों ने एक पुस्तक देखा था first war of Indian independence, उसका मतलब भी तो यही है कि स्वतंत्रता की पहली लड़ाई। तो ये बात किसने की थी, किसकी पुस्तक थी? तो V R B sorry B D Savarkar की थी। तो यानी करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, option number C B D Savarkar. Clear. अगला क्वेश्चन देखिए क्या, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का सरकारी इतिहासकार कौन था? भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार कौन थे? तो right answer will be option D, यानी कि एस एन सेन, ठीक है, option C sorry option D correct answer होगा एस एन सेन। किसके मत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ में सैनिक विद्रोह था जो बाद में राष्ट्रीय विद्रोह स्वतंत्रता संग्राम में परिणत हो गया था? अच्छा, ये क्वेश्चन हम लोगों ने ऊपर में देख चुका है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, करेक्ट आंसर हमारा था option number C S N Sen ने बात की थी। अब आपके लिए दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर रखा है, इस दोनों क्वेश्चन का राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे। बहुत अच्छा प्रश्न है, बताइएगा नीचे कमेंट्स करके। साथ ही साथ एक और क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था, बताइएगा कि प्रतीक क्या होगा, ठीक है, प्रतीक क्या था। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस तरह की और भी सीरीज को फॉलो करते रहने के लिए, आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन रखें। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.